दिवाली के शुभ अवसर में KL राहुल ने अपने बल्लेबाजी से पटाखे फोड़ दिए पूरे स्टेडियम में। मुकाबला जो था वो वर्ल्ड कप का ये मुकाबला था और साथ में KL राहुल ने काफ़ी शानदार और काफ़ी ज़बरदस्त बल्लेबाजी करी। नीदरलैंड के खिलाफ पहले बल्लेबाजी करते हुए KL राहुल ने 102 रन बनाए और इकसठ गेंदों में ये कारनामा किया। वहीं 11 चौके लगाए, चार छक्के KL राहुल ने लगाए और वर्ल्ड कप में भारत की तरफ से सबसे तेज शतक बनाने वाले खिलाड़ी बन गए KL राहुल। और KL राहुल ने काफ़ी ताबड़तोड़ तरीके से, काफ़ी शानदार तरीके से बल्लेबाजी करी और KL राहुल ने शतक जड़ दिया और KL राहुल का इस वर्ल्ड कप में पहला शतक था। और काफ़ी समय से KL राहुल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे थे, काफ़ी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे थे और नीदरलैंड के खिलाफ KL राहुल ने काफ़ी लाजवाब बल्लेबाजी करा और उनचासवां ओवर में KL राहुल ने लगभग दो छक्के लगाए, दो छक्के लगाए स्टार्टिंग के ही दो गेंदों में दो छक्के लगाए और अपना सेंचुरी को पूरा किया। उसके बाद KL राहुल ने काफ़ी शानदार तरीके से सेलिब्रेट किया और ये जो शतक था KL राहुल का, इस शतक को सबने सेलिब्रेट किया क्योंकि KL राहुल अभी टीम इंडिया के लिए काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। जब से वर्ल्ड कप स्टार्ट हुआ है तब से KL राहुल लगातार इनके बल्लेबाजी से रन निकल रहा है। वहीं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो मुकाबला था उसमें भी KL राहुल ने नाबाद 97 रन बनाए थे। लगभग तीन रन KL राहुल जो थे वो चूक गए थे अपने शतक से, वरना KL राहुल का इस वर्ल्ड कप में दूसरा शतक होता क्योंकि गेंद तो था लेकिन KL राहुल मुकाबला पहले जीत गए थे। जो टीम इंडिया थी वो मुकाबला पहले जीत गई थी क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की जो टीम थी वो 200 के आसपास पहुंच पहुंच पाई थी और वहीं KL राहुल और विराट कोहली ने अच्छा शुरुआत किया था और जो प्लेयर ऑफ the match थे वो KL राहुल बने थे क्योंकि टीम इंडिया का जीरो रन पे तीन विकेट था और टीम इंडिया ने उस मुकाबले को काफ़ी शानदार तरीके से जीत लिया था। विराट कोहली और KL राहुल ने साझेदारी करा और वहीं इस मुकाबले में श्रेयस अय्यर ने भी शतक जड़ा। श्रेयस अय्यर और KL राहुल ने 200 रनों की साझेदारी करी वर्ल्ड कप में, वर्ल्ड कप 2023 में। और KL राहुल ने काफ़ी ताबड़तोड़ तरीके से इनका जो छक्का था, इनकी जो सिक्स थे वो देख करके सब दीवाने हो रहे थे। स्टेडियम में सबने सेलिब्रेट किया क्योंकि सब लोग चाह रहे थे कि इस वर्ल्ड कप में KL राहुल का शतक पूरा हो, क्योंकि KL राहुल अभी जितना भी मैच हुआ है सारे मैच में KL राहुल ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है और सब में टीम इंडिया को संभाला है। Not out काफ़ी बार रहे हैं KL राहुल, लेकिन आज KL राहुल आखिरी गेंद में आउट हो गए, लेकिन not out काफ़ी ज़्यादा इस वर्ल्ड कप में रहे हैं और साथ में टीम का साथ बहुत ही अच्छे तरीके से दिया है। तो आप सबको हैप्पी दिवाली, आप लोग भी दिवाली सेलिब्रेट करिए। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।